आज एक IS अधिकारी जो सबसे बड़ा है दलित में उसको गोड़े में बैठने के लिए application देना पड़ता है आप दलित के कितने लोग पड़े हुए आप वर्गी करन करके फूट डालके राज करने के नियम खतम कर दो पहले हिंदू मुसल्मान में फूट डाला अब दलितों म पूट डालोगे पिर पिछले में फूट डालोगे अपना वोट बैंक करोगे यह आरक्षन दलित को कितना तुम दोगे तुमको देने पड़ेगा यहां उनका समयधानी का दिखार है समाजिक मामला है आर्थिक महामला नहीं जो आरच्छड मिलना है नहीं नहीं तब तक सम कर लो यहां से साफ कर लो दलित को भी मंदर में प्रज़ दो तब आरक्षन को पूरा नीचे दबेर की आपको लगता कि अभी जरूरा था अभी बदला नहीं बदलेगा दलित का प्रेजिडन्ट होके मंदर में नहीं जा पा रहा है क्या बदला समाज और आप बोलो कि नुक्सान हो रहा यह पंटी ठाकुर्बी बेरोजगार है अर्शिक कर तक पूंजी वाल्दि को कर दे रहा हूं रुप्य जरूरत यह हुँ पांच कर पूंजिवादी को दे रहे हूं तब तक आरक्षण देना पड़ेगा अरक्षण इन सब को बिलकुल ये बैमानी है तरसल ये राजनेतिक कोड़ है ये कोई भी पार्टी हो ये राजनेतिक कोड़ है तो क्या आप डस्वा बारवा पास को क्या आप डाक्टर की डिगरी दे देंगे तो अगर उसमें काबलियत होगी है कि हम जो हमारे दलीद भाई है जो भी है उन सबको और चाहे उच्वर के जो भी है और वो निर्धन है तो उने शिक्षा मोया कराई जाए फ्री शिक्षा मोया कराई जाए ताकि वो उस मुकाम तक आसानी से अपने बल्बूते पहुंच पाए अपनी काबलियत के बल्बूते पहुंच पाए ना कि सरकारी शिक्षा सबको चाहिए प्री शिक्षा ही से परवर्ता ना थकता है आरक्षड तो यह इन लोगों का पाप है आरक्षड तो यह मतलब मुप्त शिक्षा हो जाए ठीक है लेकिन सिक्षा का भी तो एक अपना होता है कि हम सिक्षा ग्रेंड करेंगे उसके बाद हम कहीं न कि अरफिक रूप से मजबूती मिलेगी तभी तो इंसान की पीडिया अच्छे से होंगी न अगर आप समाज में समानता लाने की कोई कोई कोशिस कर रहे हैं समानता की कोई सोच कभी भी पाप नहीं हो सकती है देके तो उसको सिक्षा में भी दिया गया उसके बाद जोब में भी है जब वह जौब में आए गा एक तीस चालिया जार की नोकरी पाएगा तो उसकी पीड़ी जाहिसी बात जो अगली तयार होगी वह कैपेबल भी होगी कि आपको क्या है तो वह अरक्षण की बहत करता है जब संत्ता में आ जाता है तो उसके सुरु बदा यहीं बात नरेंदर मोधी ने 2010 की बात कई थी ज्याति जड़ करना की बात कई तो यह चाहते हैं कि दली या एस्टी ओविसी जो भी है अपनी पहचान बनाए ना कि समाज में गलत निगात से जाना जाए उससे मेरा बहुत पॉइंट मजबूत है मैं यह कहता हूं जो नीचे का तपका है उसे समान से जीने कहा के और वो यह कहें कि हम सरकारी लाब उठाकर यह अपने आपको नीच साब हलका साबित करके मुझे लगता है आपको अगर कोई योगता नहीं है और आपको आरक्षण दे दिया जाए तो मतलब हम किसी अनपड़ आदमी को डक्टर बना दे इंजीनियर बना दे वह फुल बनाए फुल गिरा दे डाक्टर का मैं इलाज करना मिनिममम जो यह बोले आरक्षण को पाप वही बोल सकता है जो पापी हो आप बताईए यह बता रहें कि अगर दरीत उपर हो जाएं तो सब इस्द करेंगा प्रेश्ण को नहीं बुलाया जाता है यह यहां पर है जब तक समाज नहीं सुदेगा आरक्षण देना पड़ेगा फीन के लिए जाएगा आरक्षण आरक्षण जीन के लिए ज पर्णी नहीं कर सकता ना messyम कोड कर रहें इन्होंने पार्टी माट कि अदी विछेष की बात किहें लिए और इसने देना जाते बार्तियों की बात करती बाकि कोई पार्टिया नहीं करती है और मैंने कि अपने आपको जो दलित कहलवा है मुझे लगता ये शरमिल्दिकी के बात है कि अगर मिल रहा है या नहीं मिल रहा मैं उसके आना चाहते अगर सरकारे तो इस पर राजनीत करती है एक सरकार आती है उसको ले आती है वह पर तो कोई आरक्षड नहीं था वास्तिविक्ता यह है कि हमारे नेताओं की जो भी राजनीत है उससे देश पिछडा हुआ है ना कि आरक्षड की लड़ाई लड़ा कर अगर अंदर देश में जो अपनी राजनीत साधनी की कोशिफ की जा रहे वह एक उनका अपना मुद्दा हो सकता है आरक्षड एक ऐसी बेवस्ता है जिसने दवे कुछले लोगों को मौका दिया है अभीम रावां मेटकर जब इतने पड़े लिके इंसान थे तो उनसे क्या ऐसे चूक हो सकती थी उन्होंने यह चीज़ देखी क्योंकि हमने अपनी आगों से नहीं देखी सब्सक्राइब कर दिए उन्हें नीचे दबा के रखा उन्हें सिक्षा से महरूम रखा अगर सिक्षा मिली होती अगर सन सब्सक्राइब कर नाम लेकर सत्ता पर बैठे ये नेता उसको कोड बनाते हैं बाई देखे वो तो आपकी काबलियत के उपर है कभी इसे पिछले आप उठाके ओलंपिक देख लीजे हम काफी अच्छे पोजीशन पर आए है पिछली बाद साथ थे वो चुड़िये मैं इसे पूछना चारू मान लीजे चलिए आरक्षड खतम हो जाएगा तो ऐसी कौन सी स्थितिवा आएगी कि जिससे पिछड़े लोगों का विकास होगा अरक्षड तो कही ना कई अगर कुछ लोगों को मिल रहा है लेकिन मिल तो रहा है अगर खतम कर दिया जाएगा तो वही पुरानी बात फिर आजाएगी कि जिसकी जितनी जहां पर जो बना पाएगा अपना सिस्टम वही जाएगा वरना एक मजबू रहेगी कि वह पिछड़े लोगों को भी लेगी आपके बच्चे होते आपके उपर जाती की पहले से और आपको आरच्ण मिलता तो क्या खिलाफ होते हैं बाती नहीं समझ रहे हमारी शादी से या आरच्ण से क्या मतलब है कैसे कह देते हम हमको पता है कि हम में जो काबलियत है काबलियत रोजगार नहीं क्या है एक बेटी है शादी होगे वह अपने घर में पत्नी उपर चली गए